Bsc third semester chemistry, ठीक है। Bsc third semester chemistry का जो हम लोग यूनिट एट देख रहे हैं, इनऑर्गेनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी एंड मैग्नेटिज्म, ठीक है। तो आज हम इसमें देखेंगे म्यू एस तथा म्यू एफ, जैसे आपको लिखा हुआ है ई डबल एफ, मानों में सहसंबंध स्थापित कीजिए, या कह रहा है correlation of mu S and mu E double F values, ठीक है। तो आपकी बात करेंगे म्यू एस तथा mu E double F value होती क्या है, इनके बारे में बहुत ही आसानी से हम लोग देखने वाले हैं। देख सकते हो आपका म्यू एस और mu E double F value के बारे में बहुत ही आसानी से आज हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो भाई प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना है, ठीक है, क्योंकि वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं, आपकी इन दोनों वैल्यू को समझते हैं, ठीक है। क्या होती है आपकी ये वैल्यूज, ठीक है। तो कह रहा है correlation of mu S and mu E double F values, ठीक है। तो देखो बात करिए ये होती क्या, एक एक करके इनको समझते हैं आसानी से, एकदम बहुत आसान है, ठीक है। तो देखो जैसे पहला है आपका म्यू एस, ये क्या होती है, इसे हिंदी में कहते हैं चक्रण चुंबकीय आघूर्ण, और बात करें इंग्लिश में तो इंग्लिश में कहते हैं Spin magneticMoment. क्या बात कही गई, म्यू एस क्या है, चक्रण चुंबकीय आघूर्ण है, इंग्लिश में Spin magneticMoment. आप पढ़ो थ्योरी इसकी, कह रहा इलेक्ट्रॉन की अपने ही अक्ष पर चक्रण के कारण चक्रण चुंबकीय आघूर्ण की उत्पत्ति होती है, ठीक है। क्या बात कही गई, इलेक्ट्रॉन की अपने ही अक्ष पर। देखो बात करें, आपको बताते हैं, देखो ठीक है, देख सकते हो ये आपका क्या है, परमाणु, ठीक है, जिसपे यह इसका नाभिक है और इसके चारों ओर कौन है, इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगा रहा है विभिन्न कक्षाओं में, ठीक है। अब जो इसकी देखो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, ये एक जगह स्थित नहीं होता, ये पूरे इसमें चक्कर लगाता रहता है। तो ये जो यहाँ पे इन कक्षाओं में चक्कर लगा रहा है तो इसकी ये गति कक्षीय गति कहलाती है। और जो ये अपने अक्ष पर बैठा हुआ है जहाँ पे है ये, ये यहाँ पर भी गति करता है, ठीक है। इस गति को हम लोग चक्रण गति कहते हैं, मतलब अपने ही अक्ष पर जो इलेक्ट्रॉन गति करता है उसे चक्रण गति, तथा ये जो कक्ष विभिन्न कक्षाओं में घूम रहा है ये गति इसकी कक्षीय गति कहलाती है, ठीक है। वही बात कही गई कि इलेक्ट्रॉन की अपने ही अक्ष पर, इलेक्ट्रॉन की अपने ही अक्ष पर चक्रण के कारण उत्पन्न चक्रण गति जो होती है वही चक्रण चुंबकीय आघूर्ण की उत्पत्ति करती है, ठीक है। कह रहा है इलेक्ट्रॉन की अपने ही अक्ष पर चक्रण के कारण चक्रण चुंबकीय आघूर्ण की उत्पत्ति होती है, इसे म्यू एस से प्रदर्शित करते हैं। एस का मतलब स्पिन, ठीक है, Spin magneticMoment, ठीक है। तो बात करें म्यू एस, तो म्यू एस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है फोर एस कोष्टक में एस प्लस वन, ठीक है। एस क्या होती है यहाँ पे, ठीक है, एस क्या है, इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको बहुत ही आसानी से समझा रखा है, ठीक है। पहले वाला वीडियो अगर आप देखोगे इस प्लेलिस्ट पे मिल जाएगा, ठीक है। उस पर हम लोगों ने क्या पढ़ा है आपका, ठीक है, उस पर हमने क्या पढ़ा, एल एस कपलिंग, ठीक है। एल एस कपलिंग में पढ़ा जिसमें एल और एस के बारे में आपको बहुत ही अच्छे से बताया हुआ है, तो वो वाला वीडियो जरूर देख लेना। तो देखो इसमें बात करें म्यू एस, तो म्यू एस का फॉर्मूला क्या होता है, mu S equal to root में फोर एस कोष्ट में एस प्लस वन, ठीक है, रूट, रूट में फोर एस कोष्टक में एस प्लस वन, ठीक है। तो ये म्यू एस का फॉर्मूला होता है चक्रण चुंबकीय आघूर्ण Spin magneticMoment का।
ठीक है, तो उसका क्या हो जाएगा, म्यू एस कोष्ठ पे एस प्लस वन, ठीक है। तो म्यू एस आपको पता है ना, Spin MagneticMoment है यहाँ पे, ठीक है। अब अगला नंबर बात करते हैं जो आपका क्या था, म्यू ई डबल एफ जो लिखा है उसकी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग देखेंगे कक्षक चुंबकीय आघूर्ण ऑर्बिटल MagneticMoment, ठीक है, इसे देखेंगे, फिर हम देखेंगे म्यू ई डबल एफ जो इफेक्टिव है वो क्या है, म्यू इफेक्टिव कहते हैं उसको, ठीक है। तो देखो बात करें कक्षक चुंबकीय आघूर्ण ऑर्बिटल MagneticMoment, तो ये क्या होता है, देखो कह रहा है किसी परमाणु के कक्ष में गति करते हुए इलेक्ट्रॉन की कक्षीय गति आपकी परिणाम स्वरूप जो होती है कक्षीय गति, वह कक्षक चुंबकीय आघूर्ण म्यू एल की ऊपर उत्पत्ति होती है उससे, ठीक है। देखो क्या बात कही गई आपसे, बात ये कही गई सिंपल फॉर्म में, अभी आपको बताया था ना इलेक्ट्रॉन विभिन्न कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं, जो इसकी कक्षीय गति ये होती है यही कक्षक चुंबकीय आघूर्ण की उत्पत्ति करती है, और इलेक्ट्रॉन जो अपने अक्ष पर घूमता है उससे क्या होता है आपका, उससे आपकी चक्रण की होती है, ठीक है, चक्रण चुंबकीय आघूर्ण की। तो आप क्या इसकी किससे होती है, कक्षक वाले की, जब वो इलेक्ट्रॉन विभिन्न कक्षाओं में गति करते हैं। तो वही कह रहा है किसी परमाणु के कक्ष में गति करते हुए इलेक्ट्रॉन की कक्षीय गति परिणाम स्वरूप कक्षक चुंबकीय आघूर्ण की उत्पत्ति करती है या होती है उससे, ठीक है। तो देख सकते हो उसका फॉर्मूला जो होता है वो होता है mu L equal to, mu L equal to root पे एल कोष्टक पे L plus one into B M. यहाँ बी एम क्या है, ये जो बी डॉट एम आ गया ये क्या है, ये आपको बताते हैं बी एम क्या है। तो देख सकते हो एक बी एम की जो वैल्यू होती है zero point nine two seven three into ten की पावर माइनस ट्वेंटी अर्ग गॉस होती है, ठीक है, ठीक है, ये बी एम की वैल्यू होगी। आप बात देखो, अब हमने देख लिया क्या आपका कक्षक चुंबकीय आघूर्ण, आप देखते हैं आपका जो म्यू ई डबल एफ आपको म्यू इफेक्टिव लिखा हुआ है वो क्या होता है उसको देखते हैं, ठीक है। आप देखो ये जो म्यू ई डबल एफ आपको लिखा हुआ मिल रहा था, इसे कहते हैं प्रभावी चुंबकीय आघूर्ण, effective MagneticMoment, ठीक है, effective MagneticMoment बोलते हैं इसको। कह रहा प्रभावी चुंबकीय आघूर्ण परिणामी चुंबकीय आघूर्ण होता है। क्या बात कही गई, जो इफेक्टिव वाला होता है, effective MagneticMoment, ये क्या होता है, ये परिणामी होता है। मतलब ये जो आपने म्यू एल पढ़ रखा है और म्यू एस, अर्थात जो आपने चक्रण, चक्रण चुंबकीय आघूर्ण और कक्षक चुंबकीय आघूर्ण पढ़ रखा है, इसका जो योग है, इसका जो योग है वही आपका म्यू इफेक्टिव कहलाता है, ठीक है। मतलब देखो कहा गया ना, प्रभावी चुंबकीय आघूर्ण परिणामी चुंबकीय आघूर्ण के बराबर होता है, तो वही चीज कहा गया। देखो mu L plus S equal to जो फॉर्मूला होगा उन दोनों का योग हो जाएगा, ठीक है। रूट पे एल कोष्टक पे L plus one plus four S कोष्टक पे S plus one into B M, ठीक है। बी एम की वैल्यू देख सकते हो, एक B M equal to zero point nine two six one three into ten की पावर माइनस ट्वेंटी, ठीक है। ये एक बी एम की वैल्यू होती है। तो ये बात हुई। देखो ये म्यू एल प्लस एस लिखो या यहाँ पे म्यू ई डबल एफ ऐसे लिख दो, ठीक है, म्यू इफेक्टिव, ठीक है, तो वो भी लिख सकते हो आसानी से, चाहे म्यू ई डबल एफ लिखो चाहे म्यू एल प्लस एस, मतलब परिणामी होता है ये, ठीक है, इतनी बात होती है। ये होता है प्रभावी चुंबकीय आघूर्ण, effective MagneticMoment. तो effective MagneticMoment देख सकते हो, इसके पहले चक्रण MagneticMoment देखा आपका, ठीक है, जो स्पिन था, Spin MagneticMoment, और आपका कक्षक वाला भी देख लिया, ठीक है।
अब देखो आगे बढ़ते हैं, इसके तीन पॉइंट की संयोजकता आबंध सिद्धांत के अनुसार कह रहा है, संयोजकता बंध सिद्धांत के अनुसार वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के अनुसार प्रभावी चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात करने हेतु विभिन्न स्थितियों में तीन संबंध आपको बताए गए हैं वैलेंस बॉन्ड थ्योरी द्वारा। तो देखो क्या बताए गए हैं, कह रहा जब एल एस युग्मन होता है, अर्थात जब एल एस कपलिंग होती है तब क्या होता है। देखो तब आपका जो म्यू इफेक्टिव का फॉर्मूला होता है वो होता है रूट एल कोष्टक में L plus one plus four S कोष्टक पे एस प्लस वन, ये म्यू इफेक्टिव का फॉर्मूला हो जाता है जब एल एस कपलिंग होती है, ठीक है। तो ये पहला नंबर पॉइंट हो गया संयोजकता बंध सिद्धांत के अनुसार। अब अगला नंबर देखो, कह रहा है एल एस युग्मन से उत्पन्न, एल एस युग्मन से उत्पन्न जो जे ऊर्जा, ठीक है, कह रहा है एल एस युग्मन से उत्पन्न जे ऊर्जा, ठीक है, जे ऊर्जा स्तर मूल अवस्था में एक दूसरे से काफ़ी दूरी रखते हैं तो जे जे युग्मन होता है। मतलब जब जे ऊर्जा स्तर मूल अवस्था में एक दूसरे से, एक दूसरे से क्या करें भैया, काफ़ी दूरी रखते हैं तो वो जे जे युग्मन, जे जे कपलिंग कहलाते हैं, ठीक है। तो देख सकते हो जब जे जे कपलिंग होगी तो म्यू इफेक्टिव जो होगा वो किसके बराबर होगा, रूट जे कोष्टक पे जे प्लस वन के। और ये जे क्या है, जे है पूर्ण क्वांटम संख्या। इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको एल, एस और जे तीनों के बारे में बता रखा है, तो वो वीडियो जरूर देख लेना, ठीक है। तो देखो ये बात हुई म्यू इफेक्टिव तब किसके बराबर होगा, होगा रूट जे कोष्टक पे जे प्लस वन के, ठीक है। अब देखो अगला नंबर पॉइंट, जब कक्षक चुंबकीय आघूर्ण पूर्ण रूप से शांत हो जाता है अर्थात तो कक्षक चुंबकीय आघूर्ण का कोई प्रभाव नहीं रहता, अर्थात एल का मान शून्य हो जाता है। जब मतलब कक्षक चुंबकीय आघूर्ण क्या हो भैया, वो क्या हो, शांत हो जाए तो कक्षक चुंबकीय आघूर्ण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तब म्यू इफेक्टिव जो होता है रूट फोर एस कोष्टक पे एस प्लस वन के बराबर होता है, ठीक है। ये बात होती प्रभावी चुंबकीय आघूर्ण की, म्यू इफेक्टिव की बात, ठीक है। तो देख सकते हो तीनों स्थितियों पे आपको दिखा दिया, दो स्थिति आपकी ये हो गई, पहली और दूसरी, ठीक है, पहली दूसरी, और आपने ये भी देख लिया, ठीक है। आपका प्रभावी चुंबकीय आघूर्ण क्या होता है, कक्षक चुंबकीय आघूर्ण, ठीक है। तो इन तीनों को हमने देख लिया, कक्षक, चक्रण और आपका जो प्रभावी है, ठीक है। तो भाई वीडियो अच्छा लगा हो यार तो प्लीज़ लाइक भी कर देना। Okay, thanks for watching this video.